ओम स्री गनेशायनमा दोस्तो एस्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 जून सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महतपपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तों साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी ब आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुतसाहित करेंगी आपको अपने कारेच्षित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक द्रश्टिको आपके लिए बहुती अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कल आपके छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता लोगों से जगड़ा हो सकता है अत्वा आपके जीवन साती दौरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधान रह दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रिकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसल लिए आप जम कर पसीना वाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबब व्यक्ति से सला लेने की आवशक्ता पढ़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मानसिक लूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनवन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप स में आज बाहर आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाइत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन क अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाब, रोमान्स आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेत्र में आज वातावरण आपके अनुकूल रहेगा और शे करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तों आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे जा दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अवसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जा दोस्तो भार की कमपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना है साथी साथ विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाएं बनाएंगे जिनमें उनको अवश्य ही सफलत प्राप्त होगी नोकरी कनने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपके स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती है दोस्तो साथा साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोज़ाना योग करें वैयाम करें स्व ride रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपय क्या है दोस्तो आज आप इसनान आदीशे निर्वत रहोने के बाद भगवान भूले नात को तिल और जो अर्पित करें और शाति साथ माम मिर्तुन्जय मंतर का 108 बार रुद्राक्ष की माला से जाप करें जादोस्तों ऐसा करने से भगवान भूले नात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही है समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फोलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कारें भगवान भूले नात के आसरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भूले नात का असरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भूले नात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद